naagin 6 को लेकर सौंदर्य शर्मा ने आखिरकार तोड़ी चुप्पी। ऐसा जवाब कानों पर यकीन करना हो जाएगा मुश्किल। बिग बॉस 16 कंटेस्टेंट सौंदर्य शर्मा इन दिनों खूब लाइमलाइट बटोर रही हैं। पार्टी हो या अवार्ड शो, एक्ट्रेस अपने लुक्स और ड्रेसिंग सेंस से हर किसी का ध्यान अपनी ओर खींच ही लेती हैं। बिग बॉस 16 से बाहर आने के बाद सौंदर्य अपने नए प्रोजेक्ट्स को लेकर भी लाइमलाइट में बनी हुई हैं। इनमें से एक है एकता कपूर का super natural show Naagin 6 और नागिन 7। एकता कपूर ने बिग बॉस 16 में अपने विजिट के दौरान नागिन 7 को लेकर अनाउंसमेंट किया था कि वो बिग बॉस के इस सीजन से एक एक्ट्रेस को अपने शो में बतौर लीड कास्ट करना चाहती हैं। हालांकि उन्होंने नाम रिवील नहीं किया था। वहीं एकता के इस अनाउंसमेंट के बाद से चर्चाएं होने लगी थी कि नागिन 7 में प्रियंका चहर चौधरी, सुंबुल तौकीर खान, निमृत कौर आहलूवालिया और सौंदर्य शर्मा में से कोई एक ही शामिल हो सकता है। सौंदर्य के naagin 6 में भी शामिल होने की इन्फॉर्मेशन सामने आई थी। अब एक्ट्रेस ने इन खबरों पर आखिरकार चुप्पी तोड़ ही दी है। सौंदर्य शर्मा ने अपने हालिया इंटरव्यू में नागिन और Abdu रोज़िक और स्टैन के झगड़े पर भी बातचीत की। नागिन को लेकर टेली चक्कर से बातचीत के दौरान सौंदर्य ने कहा कि वो अब टीवी शो नहीं करेंगी। उन्होंने ये भी बताया कि उनकी झोली में फिलहाल कई सारे प्रोजेक्ट्स हैं, लेकिन वो अभी कुछ ज़्यादा रिवील नहीं कर सकती हैं, लेकिन जल्द ही स्क्रीन पर वो नजर आने वाली हैं। वहीं बिग बॉस 16 में बेहद करीबी फ्रेंड रहे Abdu रोज़िक और MC Stan अपने झगड़े को लेकर पिछले काफी टाइम से सोशल मीडिया पर लाइमलाइट बटोर रहे हैं। दोनों के झगड़े को लेकर सवाल पूछे जाने पर सौंदर्य ने कहा कि ऐसे झगड़े होते रहते हैं, कई बार गलतफहमियां हो जाती हैं, लेकिन टाइम के साथ ये सब दूर भी हो जाती हैं। उन्होंने ये भी कहा कि Abdu और स्टैन एडल्ट्स हैं और वो अपना झगड़ा सुलझा लेंगे। बिग बॉस 16 में हम 4 महीने तक रहे थे और ऐसी चीज़ें होती ही रहती हैं। पर आपका सौंदर्य की कहीं इन बातों पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।